हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको ए लाइन palazzo, जिसको काफ़ी लोग circular palazzo भी कहते हैं और भी palazzo भी कहते हैं, इसकी मैं आपको पूरी कटिंग और स्टिचिंग इस वीडियो में सिखाने वाला हूँ। तो ये सीखने के लिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना, क्योंकि इसके अंदर काफ़ी लोगों की एक शिकायत आती है कि सर palazzo ऊपर नीचे हो जाता है। इसकी ट्रिक भी मैं आपको इसमें बताऊंगा। तो वीडियो बड़ी होती है तभी हम आपको ढंग से सिखा पाते हैं, तो वीडियो बड़ी जाएगी, लेकिन इसे एंड तक देखोगे तो आपको और वीडियो देखने की जरूरत नहीं, इसी से आप palazzo बनाना सीख जाओगे। साथ ही दोस्तों, अगर आप हमारे पैटर्न्स को खरीदना चाहते हो या हमारी ऑनलाइन क्लासेस ज्वाइन करना चाहते हो तो साइड में ही हमारी Amina Boutique की एप्लीकेशन है, आप इसे इंस्टॉल करके इसमें साइन अप कर लेना और सारी डिटेल आपको इसी में मिल जाएगी। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर सकते हो। इसमें आपको तीन नाप लेने हैं। सबसे पहले लेनी है आपको लंबाई का नाप, ठीक है। लंबाई के नाप के बाद आपको ये हिप का नाप लेना है, ये हिप का नाप लेना है। उसके बाद आपको जितनी लास्टिक डालनी होती है, जिसे रबड़ भी कहते हैं, वो लास्टिक का नाप लेना है। तो जिस नाप से मैं कटिंग कर रहा हूँ वो आपको स्क्रीन पर दिखता होगा, इस मेजरमेंट से हम कटिंग करेंगे। तो ये दोस्तों हमारे पास फैब्रिक है, तकरीबन तीन मीटर हमारे पास ये फैब्रिक है। इसको आप ढाई मीटर, पौने तीन मीटर, तीन मीटर में भी बना सकते हो, ठीक है। डिपेंड करता है कि आपको घेरा कितना चाहिए। अब यहाँ पे इस फैब्रिक को हमें क्या करना है, सबसे पहले देखिए दोस्तों, ये फैब्रिक हमारा इसके अंदर सीधा उल्टा नहीं है, इस चीज़ को आपको चेक करना है। तो ज़्यादातर ये प्लेन में ही बनता है तो ज़्यादा अच्छा लगता है। इसको हम ना इस तरीके से ओपन कर लेंगे पूरा। ये देखिए, ये हमें हमने इसको ओपन कर लिया। ओपन करने के बाद ना इसको हम एक किनारे को दूसरे किनारे से मिलाएंगे और डबल में कर लेंगे, ठीक है। ये डबल में कर लिया। अब डबल में करने के बाद ना दोस्तों, इसको ना जैसे पजामे को कटिंग करते हैं ना, ओरेप, बिल्कुल ओरेप करके इसको बिछाना है। तो मैं इसको सबसे पहले सेट कर लेता हूँ, फिर आपको इसकी कटिंग बताता हूँ। तो देखिए दोस्तों, मैंने इस तरीके से ओरेप करा है, ये हिस्सा ओरेप है, ठीक है। ये किनारे वाली साइड आप देख सकते हैं, तो ये किनारे वाली साइड है। तो इस तरीके से आपको ओरेप बिछा लेना है कपड़े को। और ये साइड में आप देखेंगे ये किनारे वाला हिस्सा है और ये आपका आड़े वाला हिस्सा है। तो सबसे पहला जो काम होता है वो यही होता है कि हम इस किनारे वाले हिस्से पे इस तरीके से स्केल रख के ना, देखिए पूरा आप देख लें अच्छी तरीके से, एक बराबर दोस्तों निशान लगा लें। इसको हम कटिंग करके निकाल देंगे, क्योंकि ये हिस्सा थोड़ा आड़ा टेढ़ा कपड़ा होता है, तो हम इसको निकाल देंगे तो बढ़िया से कटिंग हो जाएगा। तो ये देखिए हमने इसको पूरे को निशान लगा लिया। अब दोस्तों इस वाले इस निशान पे हम कटिंग कर लेंगे। जब कटिंग करेंगे तो उसी टाइम कर लेना, ज़रूरत नहीं है कि आप अभी कटिंग करो। अब दोस्तों इसकी जो हिप है वो है चालीस, ठीक है। अब चालीस को भाग करेंगे हम चार जगह, नाप आएगा दस। अब यहाँ पर आपको हिप का ही निशान लगाना है, क्योंकि कमर कम होती है तो वो एडजस्ट हो जाएगी, और ये हिस्सा थोड़ा ओरेब हो जाता है तो ये हिस्सा आपका थोड़ा फैल जाएगा। लेकिन आप चाहे तो इसमें प्लस एक कर सकते हैं, यानी कि दस में एक प्लस कर सकते हो, नाप हो जाएगा ग्यारह। अब आपको क्या करना है, इंची टेप लेना है और इस साइड में एक निशान पहले ग्यारह पे इस तरीके से लगा देना है। देखिए मैंने यहाँ लगा दिया, ठीक है। अब ये निशान लगाने के बाद ये एक अंदाजे से गोलाई में ऐसे लगता है, ठीक है। अब ये निशान जो हमने लगाया तो ये वाली साइड में जो हिस्सा ऊपर की तरफ जा रहा है किनारा जहाँ पे कटिंग होगा, यहाँ पे हमें इंची टेप लेना है इसको हम ऐसे रखेंगे, यहाँ पे नापेंगे दोस्तों। जैसे कि मान लीजिए सवा पंद्रह है तो हम पंद्रह पे लगा लेते हैं, क्योंकि गोलाई घूमेगी ना तो हल्का फुल्का बढ़ जाएगा। तो मैंने कम कर लिया। अब देखिए पंद्रह पे है, इंची टेप लेंगे, एक पंद्रह पे निशान ये लगाएंगे, एक ये लगाएंगे, एक ये लगाएंगे। आप देख रहे हैं दोस्तों इस जगह से पहले हमने यहाँ पे लगाया था, लेकिन अब ये गोलाई में इस तरीके से आ गया। अब हम इसे गोलाई एक बार चेक कर लेते हैं। ये ग्यारह आ रहा है दोस्तों, ग्यारह नहीं ये बारह हो गया, तो हम ग्यारह हिस्सा ऊपर लेंगे, तो हम तकरीबन इस जगह पर निशान लगा लेते हैं, ठीक है। ये दोस्तों हमारी पूरी अच्छी तरीके से गोलाई का निशान लग चुका है, ध्यान से देखना। यहाँ पे हमारा ग्यारह इंच आ जाएगा। ये देखिए ग्यारह आ गया, पौने ग्यारह है, थोड़ा खींचे जाएगा, कोई दिक्कत इसमें आने वाली नहीं है। अब इस जगह पे ये जो निशान है हमारा, ये बिल्कुल कंफर्म निशान है। हम यहाँ पे लास्टिक जो लगाएंगे वो लगाएंगे दोस्तों अलग से कपड़ा लगाकर। तो आपको इंची टेप को एक इंच ऐसे रखना है। यहाँ पे हमारी लास्टिक लगेगी सवा इंच डेढ़ इंच चौड़ी, तो आधा इंच का मार्जिन दबेगा ना, अलग से लगेगी तो लंबाई पूरी आ जाएगी। तो एक इंच आपको इस निशान पे ऐसे रखना है। लंबाई है दोस्तों थर्टी सेवन, बस इंची टेप को ऐसे रखना है। और यहाँ पर देखिए जो तरीका मैं आपको बता रहा हूँ ना, उसको फॉलो करना, बहुत बढ़िया तरीका है दोस्तों। इससे आपका palazzo छोटा बड़ा नहीं होगा। एक इंच ऐसे रख के लंबाई थर्टी सेवन है, यहाँ पे आपको निशान लगा देना थर्टी सेवन पे। और हाँ, यहाँ पे आपको फोल्ड करना है या पीको करना है, ये चीज़ आप देख लेना। जैसे कि मैं इसमें बारीक फोल्ड करूँगा बिल्कुल तकरीबन आधा इंच के आसपास, तो मैं यहाँ पे एक इंच बढ़ा लेता हूँ, अड़तीस पे निशान लगा लेता हूँ। इस चीज़ को ध्यान रखना। तो यहाँ पर हमने सैंतीस के बाद अड़तीस पे टोटल निशान लगा लिया। टोटल निशान हमारा अड़तीस पे लग चुका है। अब हमें क्या करना है दोस्तों, इंची टेप ऊपर लेके जाना है। यहाँ से हम नापेंगे कि एक्चुअल लंबाई हमारी यहाँ कितनी है। दोस्तों यहाँ पे आ रही है साढ़े पचास इंच। अब दोस्तों इसी इंची टेप को ऐसे रखेंगे और जहाँ पर आपका साढ़े पचास आएगा ये निशान लगा देंगे, ठीक है। इंची टेप वहीं की वहीं रहेगा, देखिए ऊपर कोने पे, और ऐसे गोलाई आ जाएगी। तो ये देखिए दोस्तों पूरा निशान हमने डार्क कर लिया। अब ये डार्क करने के बाद हम आ जाते हैं इस साइड में, ठीक है। उससे पहले ये जो निशान है ना, इसको हम सीधा कर लेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे आप ध्यान से देखो दोस्तों, यहाँ निकालेंगे आसन का फार्मूला। तो यहाँ देखिए पास में आपको दिखाता हूँ मैं, ये लिखा चालीस भाग करा हमने चार जगह, हिप का नाप है ये, ठीक है। चार जगह भाग करा हो गया दस, लेकिन यहाँ पे हम दस में प्लस करेंगे दो तो हो जाएगा बारह। आपको जो ये वाला निशान है ना, इस जगह पे इंची टेप रखना है और यहाँ पर बारह पे निशान लगा देना है, ठीक है। इस जगह पर दोस्तों आपको निशान लगाकर इंची टेप लेके दो इंच का ऐसे एक निशान लेना है, इसको हम ऐसे सीधा करेंगे, ठीक है। अब इस निशान को हम किस तरीके से लगाएंगे वो आप ध्यान से देखो, लेकिन सबसे पहले ये जो निशान है, ठीक है, ये वाले निशान पे हम एक इंच इसको डाउन करेंगे। ये देखिए यहाँ पे हमारा एक इंच का ये निशान आ रहा है ना, इसको हम इस जगह से ऐसे करके यहाँ पे कटिंग करेंगे। अब इस जगह आने के बाद, क्योंकि हमारी जो कमर होती है वो डाउन होती है, हिप ज़्यादा होती है, ठीक है, हिप उठी होती है, तो हम 40 हिप के अंदर ना इसको हम ढाई इंच यहाँ से एक्स्ट्रा उठाकर निशान लगा लेते हैं। और ये जो निशान है ना दोस्तों, इस जगह से आपका इस तरीके से जाएगा, देखिए ये आपका इस तरीके से जाएगा। ये आपका बैक वाला पल्ला है, ये आपका फ्रंट वाला पल्ला है, ठीक है, इस चीज़ का ध्यान रखना। अब यहाँ पे जो हमारा निशान है दोस्तों, ये वाले निशान पे, ऊपर वाले निशान से इसको हम ऐसे मिला लेंगे, ठीक है, और यहाँ पे हम दे देंगे गोलाई इस तरीके से, ठीक है। अब इसको कटिंग कैसे करना है वो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है दोस्तों, तो मैं यहाँ पे आपको जो है कटिंग करके दिखाता हूँ। इस वाली साइड से आपको कटिंग करना है तो सबसे पहले दोस्तों ये हिस्सा ऐसे ऊपर की तरफ जाएगा, इसको हम निकाल देंगे। यहाँ पे हम कट लगा सकते हैं, इससे पता लगा हमारा ये सेंटर वाला हिस्सा है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों ये वाली जो साइड है इसको हम इस तरीके से कटिंग करेंगे। ये कटिंग कर दिया। कटिंग करने के बाद दोस्तों ये वाली जो साइड है ना, इसको नीचे तक हम इस तरीके से कटिंग करेंगे। ये कटिंग करने का दोस्तों ये हिस्सा भी आपका ऐसे आ जाएगा। अब हमारा बचा ये वाला हिस्सा, ठीक है। तो हम यहाँ पे इसको इस, इस तरीके से कटिंग करेंगे। अब दोस्तों कटिंग करने के बाद ना दो तीन चीज़ें इसमें मैं आपको बताऊंगा, उसको ध्यान रखना। ये तो हमारा जो हिस्सा है इसमें जोड़ निकल जाएगा, प्लस में ऊपर लास्टिक के लिए निकल जाएगा। तो तीन मीटर मेरे पे पूरा ये कपड़ा था। अब इसके अंदर आप देखेंगे घेरा काफ़ी ज़्यादा है, तो ये इसकी फ्लेयर भी काफ़ी अच्छी बन के आएगी। लेकिन मान लो आपको घेरा कम करना है तो इसमें दो तीन एडजस्टमेंट मैं आपको बता रहा हूँ, उसको कैसे करना है ध्यान से देखें। अब मान लीजिए आपको घेरा कम चाहिए तो आप स्केल की मदद से ऐसे लें, यहाँ से आसन की तरफ से जितना घेरा कम चाहिए आप इस तरीके से निशान लगाकर कटिंग कर दें, घेरा कम हो जाएगा। लेकिन दोस्तों पूरा घेरा होगा तो इसका काफ़ी अच्छा बन के आता है फ्लेयर, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ पर देखो इसमें एक चीज़ और करनी है। ये वाला जो हिस्सा होता है ना दोस्तों, ये हिस्सा देखो बढ़ रहा है ना, ये हिस्सा आपका बढ़ जाता है। तो इसको हमें क्या करना होता है कि यहाँ पे हमें कटिंग करना होता है। अगर नहीं करेंगे तो palazzo छोटा बड़ा हो जाएगा। तो इस साइड में देखिए तकरीबन आपको यहाँ पर एक से सवा इंच आपको निशान लगाना है। मैं यहाँ पे सवा इंच का निशान लगा रहा हूँ। बस इस निशान को आप हल्के हल्के आगे लेके आते रहूँ और हल्के हल्के से इसे कम करते रहूँ, ठीक है। ये देखिए इस तरीके से, और यहाँ पे लाके तकरीबन मिला दो, ठीक है। अब मैं देखो इसे यहाँ पे कटिंग कर दूंगा।
अब दोस्तों ये जो तरीका है ना, इससे क्या होता है ना कि आपको ज़्यादा झंझट नहीं पड़ेगी, आराम से आपका palazzo सही बनेगा। नहीं तो एक तरीका और आता है कि इसको उठाकर डमी पे लगा के नापने के बाद इसे कटिंग करो, जो एकदम परफेक्ट तरीका है। लेकिन लेडीज़ से ये चीज़ें नहीं कर पाएंगी ढंग से, तो इस तरीके से बना दो, कोई प्रॉब्लम आपको आने वाली नहीं है। अब ये सब करने के बाद ये वाली जो साइड है ध्यान से देखो, इसमें आप देखोगे तो ये हिस्सा आपका ऊपर नीचे आ रहा है, तो इसमें भी आप चाहो तो किनारे को कटिंग करके निकाल सकते हो। मैं यहाँ पर इसे निशान लगा के ना इसकी किनारे को कटिंग करके निकाल लेता हूँ, फिर बाद में हम जोड़ लगाएंगे। तो ये देखिए मैं जो निशान लगा रहा हूँ ना, इस जगह पर मैं इसे कटिंग करके निकाल दूंगा। तो ये तो मैं कटिंग करके निकाल दूंगा, प्लस जोड़ लगा लेंगे। लेकिन उससे पहले अब इधर आते हैं, तो यहाँ पर ये वाला हिस्सा आपका फ्रंट वाला हिस्सा है। बस आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर दो पल्ले लेकर इस तरीके से कटिंग करना है और फ्रंट वाले निशान को इस तरीके से कटिंग कर लेंगे। ये पता रहेगा दोस्तों ये हमारी फ्रंट वाली साइड है, ठीक है। अब हम लगाएंगे इसे कटिंग करने के बाद जोड़, फिर इसे जोड़ लगाने के बाद बनाने का तरीका इसका बहुत ज़्यादा ईजी है। तो ये देखिए दोस्तों, मैं आपको पास से दिखाता हूँ, ध्यान से देखो, कपड़े के ऊपर कपड़ा है ना, ये देखिए ये मैंने कटिंग कर दिया, प्लस एक इंच का हमारा मार्जिन जाएगा तो मैंने निशान लगा दिया। अब ये निशान क्यों लगाया, उसका रीज़न है। अब देखो मेरे को किनारे वाला जो हिस्सा अब बचा था ना कटिंग वाला, इसको भी मैं लूँगा, ठीक है, इसकी भी किनारे को कटिंग कर दूंगा। अब मैंने सब में किनारे कटिंग कर दी, ओवरलॉक करना पड़ेगा, इसका रीज़न क्या है दोस्तों, किनारे को अगर हम नहीं काटते ना, इसमें खिंचाव बनता है, जिसकी वजह से palazzo उठता भी है, उसकी फिनिशिंग ख़राब होती है, तो इसलिए हम इसे किनारे को कटिंग कर रहे हैं। अगर आपके कपड़े की किनारी अच्छी है तो आप उसे कटिंग ना करें, लेकिन बिछाते हुए कपड़े को ना ऊपर नीचे किनारी हो जाती है, तो मैं इसको हमेशा निकाल देता हूँ। अब नोक वाली साइड हम इस साइड में रखेंगे क्योंकि ये हिस्सा कम है, लेकिन इधर लंबाई में ज़्यादा चाहिए, तो हम इसे क्या करेंगे, सिंपल देखो दोस्तों, सबसे पहले इसको जोड़ लगाने के लिए ना इस तरीके से इस निशान पे हमें ऐसे मिला के लगाना है। देखो ये निशान पे हमें ऐसे रखना है, इस तरफ इस तरीके से मिला के लगा दिया। अभी ये एकदम बिल्कुल परफेक्ट आ रहा है, ठीक है, कोई टेंशन नहीं। इस जगह भी देखिए एकदम परफेक्ट आ रहा है। आप चाहें तो कपड़े को थोड़ा बाहर निकालो, जिससे कि कपड़े को सीधा उल्टा कर सको। ये देखो मैं थोड़ा सा बाहर निकाल लेता हूँ, ठीक है। अब ये एकदम सेट हो गया। अब बस यहाँ पे क्या करूँगा मैं, इस कपड़े को हम ऐसे रखेंगे, इसको हम यूँ ले आएंगे, इस कपड़े को वापस लेके आएंगे, तो ये अपनी उसी पोजीशन में पहुँच जाएगा जो हमारा निशान वाला था। अब हम इसको वापस से ऐसे करेंगे, ये देखिए आ गया उसी जगह पर, देख रहे हैं। और इस साइड में भी आप देखोगे तो ये कपड़ा आपका उसी उसी जगह पर है, इसे हमने बिल्कुल भी छेड़ा नहीं है। आप इसका आइडिया भी ले सकते हो। अब दोस्तों आपको क्या करना है, सिंपली दोस्तों इसको कटिंग कर लेना है इसके बराबर।
अब दोस्तों पूरा palazzo cutting हो चुका है, इतना कपड़ा बचा है दोस्तों, इस कपड़े में से हम जो है आराम से अपना लास्टिक के लिए कपड़ा निकाल लेंगे। अब जोड़ कैसे जोड़ना है, palazzo कैसे बनाना है, ये आपको हम समझाते हैं। अब देखिए दोस्तों ये है हमारा palazzo, ठीक है। इसे बनाना बहुत ईजी है, जो भी चीज़ है इसके जोड़ में है, जोड़ में आपको समझा देता हूँ। सबसे पहले तो आप इसको ऐसे करेंगे, ये जो आपका बैक वाली साइड वाला आसन है ना, जो कि बड़ा वाला आसन है, इसमें आधा इंच के मार्जिन से सिलाई लगाएंगे और दो सिलाई लगाएंगे जिससे कि ये टूटे नहीं। सेम आपको फ्रंट वाले आसन में भी सिलाई लगा लेनी है। ये दो काम हो जाएंगे। अब दो काम होने के बाद अब हम आते हैं नीचे की तरफ में, जहाँ पे हमारा जोड़ था, ठीक है। ये देखिए दोस्तों हमारा जोड़ इस साइड में है, ठीक है। ये हमारा कपड़ा है, ये हमारा जोड़ है इस तरीके से, ठीक है। अब यहाँ पर हमारा जोड़ ऐसे हो लगेगा, लेकिन लगेगा कैसे, तो सबसे पहले देखो ये जो निशान है, ये निशान हमारी उल्टी साइड है, एक उल्टी साइड हम यहाँ भी लगा लेते हैं, ठीक है। सेम निशान आपको यहाँ भी लगा लेने, इससे पता रहेगा ये उल्टी साइड का कपड़ा है। बस आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर ना एक पल्ले को ऐसे करना है और इस वाले हिस्से को देखिए, ये जो हिस्सा है ऊपर वाला, इस हिस्से को उठाना है और इस पर ऐसे रख देना है, ठीक है। अब ऐसे रखने के बाद इस साइड से मैं आपको दिखाता हूँ, ऐसे रखने के बाद पूरा ग्रीन ग्रीन है, नज़र नहीं आएगा। बस आपको यहाँ पे आधा इंच के मार्जिन से सिलाई लगाते हुए जाना है, जोड़ते हुए, और जैसे आप यहाँ पर आओगे ना तो ये आपका इस तरीके से दोस्तों यहाँ पर आपको आधा इंच के मार्जिन से आपको ये उतारना है। उतारने के बाद जब आप इसे ओवरलॉक करके प्रेस करोगे तो ये आपको ऐसे करके नीचे की तरफ प्रेस करना है, जो भी फालतू मार्जिन होगा इसको कटिंग कर देना है। तो ये देखिए दोस्तों यहाँ पे मैंने सिलाई लगा के ओवरलॉक कर ली, सेम इस साइड के आसन को भी जोड़ दिया। अभी हमारा निशान वाला फ्रंट वाला आसन है, ये बैक साइड वाला आसन है, इस चीज़ का ध्यान रखना। और इस साइड में दोस्तों हमारा ओके है, कोई जोड़ नहीं था। इस साइड में हम देखेंगे तो यहाँ पे देखिए हमारा जोड़ था, जो कि आप मैंने यहाँ पर जोड़ लगा के ना ओवरलॉक करके इसे ऐसे फिनिश कर लिया, ठीक है। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, ये वाला जो हमारा आसन है, बस आपको जो सेंटर हमने कट लगाया था ना, इन दोनों कट को ऐसे पकड़ना है, ठीक है। अब हम ऐसे पकड़ेंगे तो ये देखिए इस ये कुछ इस तरीके से दिखेगा, ठीक है। फ्रंट वाला आपका जो आसन है वो ऐसे डाउन है। अब इसको हम एक बराबर यहाँ पर पकड़ लेते हैं। ये देखिए ये वाली जो साइड है ना, इसको हम ऐसे पकड़ेंगे। तो ऐसे पकड़ने के बाद जब एक बराबर इसको ऐसे मिलाएंगे दोस्तों, ये देखिए हमने इसको ऐसे मिला लिया। अब मिलाने के बाद एक जोड़ आपका इस साइड में जाएगा एक पाँव में, और एक जोड़ आपका इस पाँव में जाएगा। बस आपको क्या करना है दोस्तों, अभी आसन जोड़ना है और लास्टिक का कपड़ा लगा के लास्टिक जोड़ लेनी है। बस आपको अब क्या करना होगा, ये देखिए दोस्तों, आसन वाली साइड से आप इसको ऐसे पकड़ लें और इसके बराबर से इसको इस तरीके से कपड़े को रखें और यहाँ पे दोस्तों आधा इंच के मार्जिन से सिलाई लगाते हुए आना है और दूसरी साइड वाली में आपको उतार देना है। सेम एक सिलाई और लगा लें, इससे मजबूती आ जाएगी, फिर ओवरलॉक कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों हम लगाएंगे लास्टिक, तो उसके लिए चार इंच चौड़ा कपड़ा कटिंग कर लें। तो ये देखिए दोस्तों, आसन जोड़ के यहाँ भी मैंने ओवरलॉक कर ली। अब ये आपका इस तरीके से आएगा और यहाँ पे जो है ना आपको लास्टिक के लिए कपड़ा लगाना है, ठीक है। अब एक चीज़ मैं आपको यहाँ पे समझा देता हूँ। यहाँ पे हमारी जो हिप थी वो कितनी थी, चालीस इंच, ठीक है। चालीस का आधा कितना होता है, बीस। अब हम इसे जब इस तरीके से नापेंगे तो ये कितना आ रहा है दोस्तों, ये आ रहा है आपका साढ़े इक्कीस, ठीक है। तो आपको ये पूरा नम नहीं करना, इसे हल्का सा खींच के लगाना है। अगर आपको लगता है किसी वजह से कि ये थोड़ा घेरा कम है, तो मैंने आपको जो फार्मूला बताया था ना, चालीस प्लस एक, वहाँ पे आप दो प्लस करके भी इसका घेरा रख सकते हो। क्योंकि ये चीज़ क्यों आई है इसका रीज़न बता देता हूँ। यहाँ पर अभी हमारा जो नीचे वाला जो राउंड है ना, आप उसको जब नापेंगे, ध्यान से देखो, इसको हम जब राउंड इस तरीके से नापते हैं तो ये पूरा गोलाई में कितना आ गया, इक्कीस इंच। लेकिन दोस्तों अब जब हम ऊपर वाले राउंड को नापते हैं, ठीक है, जो बिल्कुल सीधा यही आ रहा है आपका साढ़े उन्नीस, डेढ़ इंच दोस्तों आपका यहाँ पे कम हो गया। अगर ये चीज़ आप यहाँ पे राउंड देते तो ये आपका थोड़ा ओरेब होता और खींचने के बाद ये आपका बढ़ जाता। इसलिए अगर आप दो इंच प्लस करना चाहें कर लेना, नहीं तो आपको ऐसा लग सकता है कि हिप पे टाइट है, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं होगा, ये एकदम कंफर्टेबल आएगा, क्योंकि ये सारा हिस्सा जितना होता है ना ये सब ओरेब में आ जाता है, हल्का आड़ेपन में। अब हम बताते हैं कि आपको क्या करना है। इसकी गोलाई के बराबर आपको कपड़ा कटिंग करना है चार इंच चौड़ा, जो कि दोस्तों हम यहाँ पे कर चुके हैं और यहाँ पे हमने जोड़ भी लगा दिया और इसको चीर लिया, ठीक है। ये चार इंच हमारा कपड़ा है, ध्यान से देखो। उसके बाद दोस्तों हमारे यहाँ पे लास्टिक है, जितनी कमर थी उससे दोस्तों हमने पाँच इंच कम करके इसको हमने इस तरीके से मिलाया और जिग जैग में जोड़ लिया। ऊपर चढ़ा के मत करना वरना ये गांठ ही बन जाती है। अभी हमारी लास्टिक इस तरीके से बन चुकी है। अब आपको क्या करना है, ये उल्टी साइड है, बस आपको यहाँ पर उल्टी साइड से इतना इत, ये वाला जो निशान है ऐसे लगा लेना, ये उल्टी साइड है। अब ये हमारी फ्रंट वाली साइड है, ठीक है। तो इस मार्जिन को हम ऐसे करेंगे, ठीक है, मार्जिन को हम ऐसे करेंगे और इस वाले हिस्से को इस तरीके से दोस्तों हमें रखना है, आधा इंच बढ़ाकर। यहाँ पे हम आधा इंच बढ़ाकर इस तरीके से रखेंगे। और ये जो मैंने निशान लगाया ना दोस्तों, यहाँ से आपको इतनी सिलाई लगानी है ऐसे करके, यहाँ पे आधा इंच के मार्जिन से आपको ऐसे पकड़ते हुए सिलाई लगाते हुए जाना है। और जब आप पूरे राउंड में आओगे ना इस जगह पर, तो ये कपड़ा आपका बचेगा ऐसे। जब ये यहाँ पे जुड़ता हुआ आएगा तो कपड़ा मान लो आपका ये इस तरीके से बचेगा। अब देखिए दोस्तों, जहाँ से हमने स्टार्ट करा था, ठीक है, इधर आपको एक इंच एक्स्ट्रा निशान लेके चलना है, ठीक है। अब यहाँ से आपको कपड़े को ऐसे नापना है, ये हिस्सा आपका जहाँ पर आएगा, जैसे अब ये हिस्सा आपका यहाँ पर आ गया, बस आपको क्या करना है, इस कपड़े को ना सीधा इसी पे कटिंग कर लेना है।
अब दोस्तों ये मैंने कटिंग कर लिया। कटिंग करने के बाद इसको कपड़े को ऐसे लेंगे, ठीक है, एक बराबर। और यहाँ पर लेने के बाद ना दोस्तों आधा इंच के मार्जिन से, क्योंकि एक इंच एक्स्ट्रा लिया था ना हमने, आधा इंच के मार्जिन से हम ऐसे करेंगे तो दोनों तरफ आधा आधा इंच आएगा, तो एक इंच कवर हो जाएगा। फिर उसके बाद दोस्तों इसको जोड़ चीर के हम सिलाई लगा लेंगे, ये हमारा हो जाएगा। फिर ये जो कपड़ा है इस कपड़े को हम ऐसे फोल्ड करेंगे। यहाँ पे हल्का नाखून लगाने से अच्छा आप यहाँ पर एक पैर की सिलाई लगा लेना, जिससे कपड़ा रुका रहेगा। फिर जैसे हम इसको ऐसे सीधा करेंगे तो ये जो लास्टिक है ना, इस लास्टिक को हम ऐसे डालेंगे इसके ऊपर, तो यहाँ पर इसको ऐसे फोल्ड करके ना इस तरीके से दोस्तों आपको यहाँ पे लास्टिक लगाते जाना है। इसके ऊपर मैंने बहुत सी वीडियो बनाई है, आप उस कोई भी वीडियो को देख लेना, आपको समझ में आएगा। कोशिश करूँगा हल्का से मैं आपको इसकी झलक दिखा दूँ। उसके बाद दोस्तों नीचे की जो साइड है ना, इस साइड में अगर आप पीको करना चाहे पीको कर लेना। मैंने यहाँ पे आधा इंच का फोल्ड दिया, तो सबसे पहले मैं इसको ऐसे एक बार फोल्ड करूँगा और यहाँ पे लगाऊंगा सिलाई एक पैर के मार्जिन से। जब ये पूरा आपकी सिलाई लग जाएगी फिर इसी को एक बराबर ऐसे फोल्ड कर दूंगा, क्योंकि मैंने आधा इंच का मार्जिन दिया था, तो हमारे यहाँ पे नीचे की बॉटम भी फोल्ड हो जाएगी। दोनों बॉटम फोल्ड होने के बाद लास्टिक लगने के बाद हमारा palazzo तैयार हो जाएगा। फिर हम आपको इसकी फाइनल लुक दिखाते हैं। तो दोस्तों ये पूरा तैयार हो चुका है। लास्टिक की जो वीडियो है आप सर्च करना, कोई भी वीडियो मेरी, उसमें आपको लास्टिक लगाने का तरीका पता चल जाएगा। फिलहाल के लिए दोस्तों ये हमारा रेडी हो चुका है इस तरीके से। और इसमें मैंने जो आपको टिप दी थी कि यहाँ से लंबाई बढ़ जाती है और की, तो ये हिस्सा आपका बिल्कुल नहीं बढ़ेगा, क्योंकि हमने कटिंग करते वक्त एक इंच इसको छाँट दिया था। इसकी जो लुक है कुछ आप इस तरीके से देखिए, ऐसे इसकी एक पाँच एक की लुक आएगी। आप इसका घेरा देखेंगे तो इस तरीके का दिखेगा और एक साइड में जोड़ आएगा। अगर ये अर्ज था हमारे बयालीस इंच का, अगर आप ये अर्ज लेते हो मान लीजिए साठ इंच पन्ने का, तो दोस्तों उसमें कपड़ा कम लगेगा लेकिन उसमें जोड़ नहीं आएगा। तो आप देखिए इस तरीके से जोड़ आएगा, ठीक है, और उसके बाद आपका घेरा भी इतना ज़्यादा हो जाएगा। इसको दोस्तों जो मेन नाम है इसके मैं आपको बता देता हूँ। पहला नाम इसका आपका umbrella palazzo है, क्योंकि ये आपका umbrella घेरे की तरह करता है। दूसरा ये ओरेबी palazzo है। तीसरा काफ़ी लोग इसे circle palazzo भी बोलते हैं। तो दोस्तों मेन इसे ओरेबी palazzo या आप umbrella palazzo बोलें तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा। तो इस तरीके से आप बनाएंगे तो कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी किसी भी साइज़ में। ये ज़रूर ट्राई करना। और साथ ही दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई गई हो तो हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर करें, बड़ी मेहनत से ये वीडियो बनाई है। तो दोस्तों मिलते हैं आपसे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।